एक बार एक सियार भोजन की तलाश में भटकता भटकता जंगल के पास के गांव में पहुंच गया। वहां जंगली कुत्तों का झुंड था जो सियार को देखकर उसके पीछे पड़ गए। सियार कुत्तों से डरकर भागते हुए एक घर में जा पहुंचा। वो घर एक धोबी का घर था। घर के कोने में रखे एक ड्रम के अंदर सियार जाकर छुप गया और कुत्तों के जाने का इंतजार करने लगा। कुछ देर बाद जब वह ड्रम से बाहर निकला तो उसने देखा कि वह नीले रंग का हो गया है, क्योंकि ड्रम में धोबी ने कपड़े रंगने के लिए रंग बनाकर रखा हुआ था। इसके बाद क्या हुआ जानने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले। सियार घर से निकलकर जब बाहर गलियों में आया तो कुत्ते उसे देखकर डर गए और उसे कोई दूसरा ही जानवर समझकर भाग खड़े हुए। वो जब जंगल पहुंचा तो जानवर उसे देखकर डरने लगे, क्योंकि नीले रंग का जानवर उन्होंने आज तक नहीं देखा था। सियार ने जब ये देखा तो सोचा कि क्यों ना इस मौके का फायदा उठाया जाए। उसने जानवरों को बुलाकर कहा कि मुझे भगवान ने अपना दूत बनाकर जंगल भेजा है कि जाओ, आज से तुम इस जंगल के राजा हो, जाकर जानवरों की रक्षा करो। तो अब से मैं तुम लोगों का राजा हूँ, तुम्हारी रक्षा मेरा कर्तव्य है। अब तो सियार के मजे हो गए। वो छोटे जानवरों से अपनी सेवा करवाता, शेर और भेड़िए उसके लिए शिकार लाते। एक दिन सियार सोकर उठा तो उसे दूर से दूसरे सियारों की हुआ हुआ की आवाज सुनाई पड़ी। सियार अपना नाटक भूल गया और मदमस्त होकर वह भी हुआ हुआ चिल्लाने लगा। जब दूसरे जानवरों ने उसकी आवाज सुनी तो वे समझ गए कि यह एक साधारण सियार है जिसने उन्हें मूर्ख बनाया। ये जानकर वे सब उस पर टूट पड़े। सियार भाग नहीं पाया और मारा गया।